पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वैब डाउनलोड करें ज्यादा जरूरी समझा इसलिए हम यहाँ आ गए पर रानी साब आपने ये सब क्यूँ मेरा मतलब है ये आपका त्योहार तो है नहीं कोई भी त्योहार जो इंसान को ईश्वर से जोड़ता है उसमें सयोग करना हमारा कर्तव्य है नवापसा है मैंने कहा था ना आपसे आस्था आस्था होती है फिर वो चाहे आपकी हो या मेरी राज्यकर्ता और सिपाही होने के नाते आस्था का संरक्षन और संवर्धन करना हमारा कर्तव्य है नवापसाहिब एक राजा पालक होता है अपनी जन्ता का पालन करता है वो अगर वो राजा किसी दूसरे राज्य में हो तो वहां की प्रजा की रक्षा भी उसे करनी चाहिए अगर आज आज यहां जमा हुए भक्तों में से किसी एक को भी कुछ हो जाता तो उनकी आस्था बदनाम होती नवापसा है और जो मैं कते ही नहीं चाहती क्योंकि बेशक किसी का कोई भी धर्म हो उनकी आस्था का आदर करना और उनकी सुरक्षा करना हमारा सबसे पहला उतेश है पर रानी साथ हमने जो कुछ भी आपके साथ किया उसके बावजूद भी आप नवापसाहिब आपने जो मेरे साथ किया अगर वही मैं आपके साथ करती तो आपमें और मुझमें अंतर ही क्या रहा पर मुझे यकीन है नवापसाहिब सही समय आने पर आप हमारी आस्था का भी सम्मान करेंगे एक राजा के लिए अपनी प्रजा संतती समान होती है उसका धर्म चाहे जो भी हो, आस्था चाहे जिस ओर भी हो राजा को उसका सम्मान करना चाहिए और रक्षा भी अब आप जाएए नवाप साहिब अपने लोगों की रक्षा कीजिए हम लोग भी आते है आते हैं जाएए जाएए लोगों की जाएएए लोगगों की आते हैं झाल झाल